Transforming India through agriculture यानी कृषि के माध्यम से भारत में बदलाव लाने के दृष्टिकोण के साथ देश की अग्रणी agrochemical company Dhanuka Agrichem limited कृषि क्षेत्र में ड्रोन टेक्नोलॉजी के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए बड़ा निवेश कर रही है। अपने इन प्रयासों के साथ कंपनी देश में फसल उत्पादन को बढ़ाने तथा भारत को पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने के प्रधानमंत्री के दृष्टिकोण में योगदान देने के लिए प्रयासरत है। ऐसी जानकारी आयोजित पत्र परिषद के दौरान धानुका ग्रुप के चेयरमैन आर जी अग्रवाल द्वारा दी गई। ड्रोन जैसी आधुनिक तकनीकी भारत के कृषि क्षेत्र में बदलाव लाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। इन तकनीकों के उपायों द्वारा खेती की उत्पादकता बढ़ाकर किसानों की स्थिति में सुधार लाया जा सकता है। R G Agarwal group chairman Dhanuka aggregate limited ने ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया थ्रू एग्रीकल्चर विषय पर आयोजित एक प्रेस सम्मेलन के दौरान कहा, धानुका कृषि की आधुनिक तकनीकों जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स और प्रेसिजन कृषि के साथ फसल सुरक्षा की आधुनिक तकनीकों के उपयोग को बढ़ावा दे रही है। उन्होंने अपनी बात को जारी रखते हुए कहा, आधुनिक तकनीकों के उपयोग द्वारा किसानों को सशक्त बनाने के प्रयास में कंपनी ने Govind Ballabh Pant university of agriculture and technology के साथ साझेदारी की है और ऐसे कई करार कर रही है। अग्रवाल ने बताया कि चीन में फसल उत्पादन और उत्पादकता भारत की तुलना में अधिक है। हालांकि दोनों देशों में बुआई का क्षेत्रफल तकरीबन एक समान है।
देखिए, हमारे काउंटर पे हमारे सभी एक्सपर्ट्स मौजूद रहेंगे। वो किसान को सोइंग टू हार्वेस्ट, कि उसको बीज बोते हुए, जैसे हमने एक नारा दिया, जैसे सरकार ने पोलियो के ऊपर एक कैंपेन शुरू किया था, हर बच्चे को पोलियो का टीका, तो हमने भी इस प्रकार नारा दिया, हर बीज को वीटावैक्स का टीका, सुरक्षा का टीका। जैसे बचपन में हम बच्चे को जो वैक्सीनेशन कर देते हैं तो उसको बीमारियां नहीं लगती, इसी तरह बीज को बोने से पहले वीटावैक्स, उसका नाम ही वाइटलिटी और वैक्सीनेशन, अमेरिका का प्रोडक्ट है वीटावैक्स, तो उसको कर दिया जाए तो वो पौधे बचपन में मर जाते हैं, यंग एज पे मर जाते हैं, वो नहीं मरते और खेत में पौधे ज़्यादा होंगे तो पैदावार ज़्यादा होगी। ये छोटे-छोटे इंटरवेंशंस हैं, लेकिन हमारे किसान भाइयों तक कोई सही प्रकार से पहुंचाने वाला नहीं था अभी तक। और हम यूनिवर्सिटी वैज्ञानिकों के साथ और जो दूसरे वेरियस स्टेक होल्डर्स हैं सबके साथ मिलकर एक और एक दो ना करके एक और एक ग्यारह की पद्धति के हिसाब से ज़्यादा से ज़्यादा किसानों तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं।
भारत और चीन के बीच बुआई के क्षेत्रफल में ज्यादा अंतर नहीं होने के बावजूद चीन के कृषि क्षेत्र का उत्पादन भारत से तीन गुना अधिक है।
अच्छी गुणवत्ता के उत्पादों का उपयोग चीन में उत्पादकता अधिक होने का मुख्य कारण है। वहीं दूसरी ओर भारत में खराब गुणवत्ता के उत्पादों का इस्तेमाल किया जाता है, जिसके चलते देश में उत्पादन और उत्पादकता कम है, उन्होंने कहा। ऐसे में कृषि क्षेत्र में आधुनिक तकनीकों को अपनाना समय की मांग है और आने वाले समय में कीटनाशकों के छिड़काव के लिए ड्रोन टेक्नोलॉजी बेहद कारगर होगी, ऐसा भी इस दौरान अग्रवाल ने कहा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.